करीब 1500 साल पहले भारत में थी एक ऐसी उनिवर्सिटी जो आज दुनिया की सबसे पुरानी उनिवर्सिटीज में से एक है नालंदा नालंदा शब्द तीन शब्दों से बना है ना प्लस आलम प्लस दा इसका मतलब है एक ऐसा उपहार जिसकी कोई सीमाना हो वाकरी जैसा नाम वैसा का इस उनिवर्सिटी में ग्यान का भंडार था यहां सिर्धार में ग्रंथ ही नहीं बलकि लिट्रिचर, थियॉलिजी, लॉचिक, मेडिसिन और फिलोसिफी जैसे कई सब्चेक्ट्स पढ़ाई जा दे थे और तो और हर सब्चेक्ट का भरपूर ज्यान देनी के लिए बनाई गई थी नौ मंचला लाइप्रिप्रिप्रिप्र, जिसमें लाक दो लाक नहीं, नब्वे लाक से भी ज्यादा बुक्स और मैनिस्क्रिप्ट्स थी ये युनिवर्सिटी साथ सौ साल तब दुनिया को सीख दे दी रही लेकिन नालंदा ने कई बार हमलों की मार को भी जेला आखिरकार बारहवी शतावदी में एक हमले में बख्तियार खिलजी ने नालंदा को जला दिया और माना जाता है कि इसकी लाइबरी तीन महीने तक जल दी रही और ग्यान का वो खजाना जो संभाल कर रखा गया था दुमे में खो गया उस वक्त जब नालंदा कई बुलंदियों को छू रही थी वो एक महा विहार यानि विशाल बौध मठ का हिस्सा थी जिसके खंड हर आज भी 57 एकर में फैली इस साइट में नज़र आते है कुछ रिकॉर्ड्स के मुताबिक नालंदा दरसल आम के बगीचे पर बनी थी जिसे 500 व्यापारियों ने गौतम बुद्ध को तुछफे में दिया पर आख्यालोजी के हिसाब से नालंदा को 5th century BC में गुप्त काल में बनाया गया था उसके बाद गुप्त काल में इस जगर का और डिवेलपमेंट हुआ और ये एक विहार से साथ्मी शताप्दी तक महा विहार बन चुका थी अलग-अलग दोर में यहां कई महान टीचर्स ने पढ़ाया जैसे नाकरजुना, बुद्धपालिता, शांतरक्षिता और आर्यदेव और जानते हैं स्ट्यूडिन्स कौन थे, चाइनीज ट्रावला, ह्योंग साउंड जैसे कई लोग, जो दुनिया भर से यहां खिजे चले आते थे यहां पर पूरे विश्व से, चीन से, म्यानमार से, श्री लंका से, अनेक प्रांतों के लोग इस जगा पर शिक्षा ग्रहंट करने के लिए आया करते थे, इस महा विहार में लेकिन इस सब के बावजूद, नालंदा वक्त की मार को नहीं छेल पाई इसलिए, डॉक्टर अब्दुल कलाम की पहल से, नालंदा ने एक मौडर्न इंटरनाशनल युनिवरसिटी की रूप में फिर से जन्म लिया नालंदा जैसी युनिवरसिटी इस बात का सुबूत है